UPROARO की परीक्षा में द्वितीय प्रश्न पत्र हिन्दी का होता है। 60 अंकों का यह प्रश्न पत्र हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि यदि हम हिन्दी में पिचासी प्रतिशत से अधिक अधिक अंक ले आते हैं तो हमारे कट ऑफ क्लियर करने के जो चांसेज हैं वो बहुत बढ़ जाते हैं। हमारा 75 days hard challenge for UP RO ARO 2023 on है और आज हम हिन्दी के पेपर के लिए विलोम शब्दों को पढ़ेंगे। 10 अंकों के विलोम शब्द हमारी परीक्षा में आते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे विलोम शब्दों की रचना होती है और ऐसे कौन-कौन से नियम हैं जिनका प्रयोग करके हमें जिन शब्दों के विलोम नहीं पता उनके विलोम शब्दों का भी पता लगाया जा सकता है। यदि आप UPROARO2023 की सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ आपको प्रतिदिन के टारगेट्स, स्ट्रेटजी और स्टडी मटेरियल्स मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowlified पर। चलिए शुरू करते हैं। विलोम शब्द का अर्थ है उल्टा या विपरीत। तो जो भी शब्द किसी शब्द के अर्थ का उल्टा होता है वह शब्द उस शब्द का विलोम शब्द होता है। विलोम शब्द की रचना के कोई सिद्ध नियम नहीं होते हैं, लेकिन कुछ उपसर्गों के प्रयोग के द्वारा, लिंग परिवर्तन के द्वारा, संज्ञा सर्वनाम के परिवर्तन के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं। तो विलोम शब्दों की रचना के जो कुछ प्रचलित नियम हैं वो क्या-क्या हैं वो देख लेते हैं। तो उपसर्गों के प्रयोग के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं, लिंग परिवर्तन के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं, नत्र समास यानी कि नहीं अर्थ वाले शब्दों को जोड़कर हम विलोम शब्द की रचना कर सकते हैं, भिन्न जाति या वर्ग के शब्द के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं, उपसर्गों को परिवर्तित करके, उपसर्ग और यहाँ पर प्रत्यय को भी परिवर्तित करके हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं, स्वतंत्र शब्दों को याद करके स्वतंत्र शब्दों के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं और कुछ प्रचलित शब्द हैं जिनके द्वारा कि हम विलोम शब्दों की रचना कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि उपसर्ग के प्रयोग के द्वारा, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है इन सभी नियम में, कि उपसर्ग के प्रयोग के द्वारा हम विलोम शब्दों की रचना किस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन उपसर्गों के प्रयोग से पहले हम कुछ महत्वपूर्ण नियम देख लेते हैं, जिन नियमों को यदि हम अपने ध्यान में रखेंगे तो हमको परीक्षा में सही विलोम शब्द को ज्ञात करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो वो जो नियम है वो क्या-क्या है? जो भी सर्वाधिक उपयुक्त विलोम शब्द होगा वो उसी श्रेणी का शब्द होगा जिस श्रेणी का शब्द हमारे प्रश्न पत्र में पूछा गया है। जैसे कि यदि कोई तत्सम शब्द है तो उसका विलोम भी तत्सम शब्द ही होगा, और यदि कोई तद्भव शब्द है तो उसका विलोम भी तद्भव शब्द होगा। उदाहरण के लिए हम देख सकते हैं कि यदि परीक्षा में स्त्री का विलोम पूछा गया है तो स्त्री का विलोम होगा पुरुष, और यदि महिला का विलोम पूछा गया है तो महिला का विलोम होगा आदमी।
महिला का विलोम पुरुष नहीं होगा, महिला का विलोम होगा आदमी और स्त्री का विलोम होगा पुरुष। तत्सम की जोड़ी तत्सम के साथ बनेगी और तद्भव की जोड़ी तद्भव के साथ बनेगी। जो दूसरा एक नियम है जो हमको ध्यान में रखना चाहिए वो ये है कि किसी भी शब्द का जो विलोम है वो उसके मूल के अनुसार ही होना चाहिए। मूल के अनुसार का मतलब क्या हुआ कि यदि शब्द संज्ञा है तो उसका विलोम भी संज्ञा ही होगा, और यदि शब्द विशेषण है तो उसका विलोम भी विशेषण ही होगा। बहुत ही कम ऐसा होगा कि किसी संज्ञा का जो विलोम है वो विशेषण हो जाए या विशेषण का विलोम संज्ञा हो जाए, ऐसे होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। जैसे सुख का जो विलोम है वो दुख होगा, और यदि खेद का विलोम हमको ज्ञात करना है तो खेद का विलोम होगा प्रसन्न। तो ये दो नियम हमको ध्यान रखने हैं कि एक तो उसी श्रेणी का विलोम होगा और मूल एक ही होंगे दोनों शब्दों के। आइए अब वो शब्द, वो नियम देखते हैं कि उपसर्गों के द्वारा हम विलोम शब्द को कैसे ज्ञात का, कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं अ उपसर्ग के प्रयोग से। शब्दों के आगे यदि हम अ उपसर्ग को जोड़ देते हैं तो कई बार उनके विलोम शब्द हमको प्राप्त हो जाते हैं। जैसे मानवीय का विलोम अमानवीय, कार्य का विलोम अकार्य, नाम का विलोम अनाम, धीर का विलोम अधीर। दूसरे उपसर्ग को देखते हैं अन उपसर्ग। यदि हम शब्दों के पहले अन शब्द को जोड़ देते हैं तो उससे भी हमको उनके विलोम शब्दों का ज्ञात हो जाता है। जैसे ईष्ट का विलोम <coughs> माफ कीजिएगा, ईष्ट का विलोम अनिष्ट, इच्छा का विलोम अनिच्छा, उपमेय का विलोम अनुपमेय, आहूत का विलोम अनाहूत। आगे बढ़ते हैं, निर उपसर्ग का प्रयोग देखते हैं। यदि हम शब्दों के पहले निर शब्द को जोड़ देते हैं तो उससे भी हमको विलोम शब्द का ज्ञात हो जाता है। तो जैसे आशा के पहले हम निर जोड़ दें तो क्या बन जाता है, निराशा। आशा और निराशा ये आपस में विलोम शब्द हैं। भय के पहले निर जोड़ के हमको निर्भय प्राप्त हो जाता है। सगुण का निर्गुण और आहार का निराहार, ये निर उपसर्ग के प्रयोग हैं। ऐसी यदि हम वि उपसर्ग का प्रयोग देखते हैं तो क्रय के पहले अगर हम व्री, वि जोड़ दें तो विक्रय, योग के पहले वि जोड़ के वियोग, संपन्न के पहले वि जोड़ के विपन्न और उन्मुख के पहले वि जोड़ के विमुख, ये सभी विलोम शब्दों के युग्म हैं। उपसर्ग मैं आपको बता देता हूँ, उपसर्ग वे शब्द हैं जो किसी भी शब्द के पहले जुड़ के, शुरुआत में जुड़ करके उस शब्द के जो अर्थ, उस शब्द का जो अर्थ है उसका बिल्कुल भिन्न बना देते हैं, उसके अर्थ को अलग कर देते हैं, वो शब्द उपसर्ग होते हैं। जिन मित्रों को उपसर्ग का मतलब ना पता हो उनको मैं उपसर्ग का मतलब बता देता हूँ।
आगे बढ़ते हैं, अप उपसर्ग को देखते हैं। तो वाद के पहले अगर हम अप जोड़ दें, अपवाद, ये आपस में विलोम शब्द का एक युग्म हो गया। उपकार में अगर हम अप जोड़ दें, अपकार, मान का अपमान और उपचार का अपचार, ये विलोम शब्दों के युग्म है अप उपसर्ग के प्रयोग के द्वारा। नेक्स्ट जो हमारा उपसर्ग है वो है प्रति उपसर्ग। ये सारे उपसर्ग आप कहीं पर लिखते रहिएगा कि किन उपसर्गों के द्वारा हम विलोम शब्द का ज्ञात को ज्ञात कर सकते हैं। तो वादी में अगर हम प्रति जोड़ दें तो प्रतिवादी, वाद का प्रतिवाद, फल का प्रतिफल, घात का प्रतिघात। तो प्रति उपसर्ग के प्रयोग से भी हमको विलोम शब्दों का ज्ञान हो जाता है। ऐसी यदि हम अव उपसर्ग का प्रयोग करें तो आरोह का अवरोह हो जाता है, आरोहण का अवरोहण हो जाता है, तो इससे भी हमको विलोम शब्दों का ज्ञान हो जाता है। यदि हम दुर्ग दुर उपसर्ग का प्रयोग करें तो सुदिन का दुर्दिन हो जाता है, आचार का दुराचार हो जाता है, सदव्यवहार का दुर्व्यवहार हो जाता है, आग्रह का दुराग्रह हो जाता है। तो दुर उपसर्ग के प्रयोग से भी हमको विलोम शब्दों का ज्ञान हो जाता है। ऐसे ही कुछ और उपसर्ग हैं, सु, कु, आ, नी, ना। इन उपसर्गों का प्रयोग भी यदि हम करते हैं तो हमको कई बार विलोम शब्द ज्ञात हो जाते हैं। जैसे विरत का निरत हो जाता है, सुकीर्ति का कुकीर्ति हो जाता है, पक्ष का निष्पक्ष हो जाता है, गत का आगत हो जाता है, सादर का निरादर हो जाता है, सुमति का कुमति हो जाती है, हो जाता है। तो इन शब्दों को, इन उपसर्गों को हमको अपने ध्यान में रखना है, जिससे, जिनसे कि हम विलोम शब्दों का ज्ञान लगा सकते हैं, विलोम शब्दों को ज्ञात कर सकते हैं। पिछले वर्षों में कई बार ये विलोम शब्द पूछे गए हैं। आइए देखते हैं, ये कुछ विलोम शब्द हैं जो कि उपसर्ग के द्वारा ही बने हुए हैं और इन शब्दों के आगे मैंने वो सारी परीक्षाएं भी लिखी हुई हैं जिन परीक्षाओं में ये प्रश्न, ये शब्द पूछे गए हैं। तो ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द हैं, तो इनको हमको याद करके रखना है। तो सबसे पहला शब्द है अतिवृष्टि। अतिवृष्टि की का जो विलोम होता है वो होता है अनावृष्टि। ये UPSC उन्नीस सौ तिरानवे में, दो हज़ार तीन में दो बार पूछा गया, आरएएस में कई बार पूछा गया, यूके पीसीएस में कई बार पूछा गया, इवन यूपी पीसीएस और UPROARO में भी ये शब्द पूछा गया है। तो अतिवृष्टि का विलोम होता है अनावृष्टि। अपेक्षा का विलोम होता है उपेक्षा। अमृत का विलोम होता है विष, ये एपीओ की परीक्षा में पूछा गया है। अमर का जो विलोम होता है वो होता है मृत्यु। आवाची, अर्वाचीन का विलोम होता है प्राचीन, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है, कई बार कई परीक्षाओं में पूछा गया है। अनभिज्ञ का विलोम होता है भिज्ञ। अनुकूल का प्रतिकूल, अनुराग का विराग, अक्षर का क्षर, असली का नकली। इसी तरीके से अल्पज्ञ का होता है बहुज्ञ, अत्यंत का अनंत्यंत, अधम का उत्तम या श्रेष्ठ या महान, अनुलोम का विलोम या प्रतिलोम, अंतरंग का बहिरंग, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, अधोगामी का ऊर्ध्वगामी होता है। अंतर्द्वंद का विलोम होता है बहिर्द्वंद, अनिर अनिवार्य का वैकल्पिक, अवलंब का निरालंब।
अचल का विलोम होता है चल। यहाँ पर देखिए ये आ जो उपसर्ग है उसको जोड़ दिया गया, उसको हटा दिया गया तो हमको चल मिल गया। अटल का चंचल, असीम का सीमित, अर्पित का ग्रहित, आदान का विलोम होता है प्रदान, आदर का निरादर, ये भी देखिए उपसर्ग से ही बना है। आस्तिक का नास्तिक, ये भी उपसर्ग से ही बना है। आकाश का पाताल, आस्था का अनास्था, ये भी उपसर्ग से ही बना है। आकर्षण का विकर्षण, ये भी उपसर्ग से ही बना है। तो ये कुछ शब्द थे जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं विलोम शब्द, और जिनको कि हम उपसर्गों के प्रयोग के द्वारा ही हम इन शब्दों के विलोम शब्दों का ज्ञान कर सकते हैं।
समय समय पर आपको आ, हमारे चैनल पे ये सारी वीडियोस भी मिलती रहेंगी। आप हमारा जो टेलीग्राम का चैनल है Knowlified के नाम से, उसको ज्वाइन कीजिए। वहां पर आपको सारे स्टडी मटेरियल का पीडीएफ भी मिलता रहेगा। विश्वास कीजिए, अगर हम ये 75 days hard challenge successfully complete करते हैं तो हमारा सिलेक्शन निश्चित तौर पर होगा। Thank you.